नमस्कार दोस्तों आप सबका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल स्टड़ी ITI स्किल्स के एक और नए वीडियो में आज के वीडियो में हम सोल्डरिंग की स्टड़ी करेंगे तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा आये स्टार्ट करते सबसे पहले जानते हैं कि सोल्डरिंग क्या होती है किने भी धातू के पार्स को सोल्डर के द्वारा जोडने की प्रक्रिया सोल्डरिंग कहलाती है सोल्डरिंग के द्वारा मुखिता धातू की पतली शीटों या तारों को जोडा जाता है सोल्डरिंग के द्वारा जो जो बनता है वह अर्ध इस्थाई जॉइंट होता है अब प्रश्ण यह उड़ता है कि सोल्डर क्या होता है सोल्डर मुखिताहद दो या अधिक धातूं का मिश्ण होता है इस मिश्ण को पिगला कर धातू की पतली शीटों या तारों को जोडा जाता है सोल्डर को पिगला कर धातू की पतली शीटों या तारों को जोलने की प्रक्रिया सोल्डरिंग कहलाती है सोल्डरिंग करने के लिए जिस टूल का प्रयोग किया जाता है उसे सोल्डरिंग आयरन की द्वारा ही सोल्डर को पिगलाने का कार्य किया जाता है आईए सोल्डर के बारे में थोड़ा और विस्तार से जानते हैं जैसा कि हमने अभी जाना कि सोल्डर मुखिताह 2 या अधिक धातुओं का मिश्ण होता है सबसे अधिक प्रयोग होने वाला सोल्डर तिन एवं लेड धातुओं को 63 रेशो 37 के अनुपात में मिलाकर बनाया जाता है सोल्डर बनाने के लिए मुखिता तिन, लेड, एंटिमनी, कॉपर, कैड्मियम, जिंक, सिल्वर, फोस्फोरस आधी धातुओं का प्रयोग किया जाता है सोल्डरिंग प्रक्तिया में प्रयोग होने वाली सोल्डर का गलनांग, जोड़ी जाने वाली धातुओं के गलनांग से कम होना चाहिए सोल्डर को प्रमख रूप से दो भागों में बाटा जाता है, सोफ्ट सोल्डर इवं हार्ड सोल्डर Soft solder के द्वारा बनाए गए जोड 450 degree Celsius पर खुल जाते हैं यानि जहाँ पर working temperature 450 degree centigrade से कम हो वहाँ पर joint लगाने के लिए Soft solder का प्रयोग किया जाता है सामाने तहां Soft solder तिन इवं लेड का मिश्ण होता है सबसे अधिक प्रयोग होने वाले सोल्डर में तिन इवं लेड धातूओं को 63 रेशो 37 के अनुपात में मिलाया जाता है Soft solder बनाने के लिए प्रमुक रूप से तिन, लेड, एंटीमनी, कॉपर, टैड्मियम इवं जिंक की मिश्ण धातूओं का प्रयोग किया जाता है Soft solder का प्रयोग मुक्यतह बिजली और electronic उपकरणों में जॉइंट लगाने के लिए किया जाता है ऐसे solder होते हैं जो 450 degree centigrade से अधिक तापमान पर प्रयोग किया जाता है 33% zinc और 67% copper के मिश्ण से तयार solder से बहुत मजबूत जोड तयार होता है इस solder को speltr भी कहा जाता है Hard solder बनाने के लिए प्रमुक रूप से copper, zinc, silver, tin, cadmium एवं phosphorus की मिश्ट धातुओं का प्रयोग किया जाता है Hard solder का प्रयोग मौटे तारों, धातु के बड़े टुकडों आधि पर जोड लगाने के लिए किया जाता है यहाँ पर एक बात और याद रखें कि soft solder में flux के रूप में मुखता resin, zinc chloride, ammonium chloride आधि का प्रयोग किया जाता है तथा hard solder में flux के रूप में मुखता borex powder का प्रयोग किया जाता है यह flux क्या होता है इसकी study अभी हम इस वीडियो में आगे करेंगे आईए अब जानते हैं soldering iron के बारे में Soldering करने के लिए जिस ओजार को गर्म करके solder को पिखलाने का कारिक किया जाता है वह soldering iron कहलाता है Soldering iron मुखता दो प्रकार की होती है mechanical soldering iron एवं electric soldering iron mechanical soldering iron की बिट को blow lamp से गर्म करके soldering प्रक्रिया की जाती है mechanical soldering iron के निम निलिखित मुख्य भाग होते हैं core, head, shank एवं handle core soldering iron का वह भाग होता है जो गर्म होकर soldering की क्लिया करता है जब soldering iron का core त्रक्रिबजाकार एवं अंग्रेजी के वी अक्षर के समान आक्रती का होता है तो इसे hatchet type soldering iron कहते हैं एवं जब soldering iron का core वरगाकार एवं प्रामिर के समान आक्रती का होता है तो इसे square type soldering iron कहते हैं soldering iron का core एवं head मुख्य तहा तामबे का बना होता है soldering iron को पकरने के लिए लकडी के handle का प्रयोग किया जाता है sheet metal कारियों में मुख्य तहा mechanical soldering iron का ही प्रयोग किया जाता है electric soldering iron का प्रयोग मुख्य तहा electric उपकरनों में joint लगाने में किया जाता है इसमें बिट को गरम करने के लिए विद्युधारा का प्रयोग किया जाता है electric soldering iron के heating element में से विद्युधारा प्रवाहित होने पर copper bit गरम हो जाता है electric soldering iron 25 watt से लेकर 500 watt की range में उपलब्द होते हैं आईए अब जानते हैं कि flux क्या होता है soldering करते समें solder के साथ flux का प्रयोग किया जाता है flux एक रासाइनिक पलार्थ होता है जो powder, paste या liquid के रूप में हो सकता है flux निमनलिखित कारे करता है soldering के द्वारा जोडी जाने वाली सत्हों पर oxide बनने से रुखता है solder को शीग पिहलाने में सहायता करता है solder की पकड मजबूत बनाने में सहायता करता है solder का प्रष्टतनाव कम करता है जिससे solder सरलता से जोडी जाने वाली सत्हों पर फैलता है soldering में flux के रूप में मुखितहा hydrochloric acid, zinc chloride, ammonium chloride, olive oil, borax, resin, आदी का प्रयोग किया जाता है hydrochloric acid, zinc chloride, इवं ammonium chloride, corrosive flux कहलाते हैं क्योंकि यदि यह flux धातू पर लगे रह जाएं तो उन्हें नुकसान पहुचाते हैं इवं धातू पर जंग लग जाती है olive oil, borax, resin को non-corrosive flux कहते हैं क्योंकि यह flux धातू की सतह को कोई नुकसान नहीं पहुचाते automobile trades के सिरेवस में एक और topic है pipe fittings अगले वीडियो में हम pipe fittings की basic study करेंगे वीडियो आपको कैसा लगा यह comment box में comment करके हमें जरूर बताएं और साथ ही वीडियो को like करके share करना ना भूलें हमारे सभी वीडियो की notification पाने के लिए channel को subscribe भी जरूर करें यहाँ पर जो और वीडियो की link दी हुई है इनको भी आप जरूर देखें यह आपके लिए बहुत helpful होंगे तो मिलते हैं next वीडियो में जैहन